मनिपुर में दो महीनों से पूरा प्रदेश जल रहा है घरों में आग लगाई जा रही है मार काट हो रही है अपस में महिलाओं के साथ भयावय अप्तियाचार हो रहा है बच्चों के सर पर छट नहीं रहे और हमारे प्रधान मंत्री जी ने सततर दिन के लिए कोई बयानी नहीं दिया इस पे वहाँ पे आक्शन लेना छोड़िये एक लवज नहीं कहा कल मजबूरी में क्योंकि एक इतना भयावय विडियो वाइरल हुआ कि वो फिर चुप नहीं रह पाए तो मजबूरी में कल एक बयान दिया उन्होंने एक वाक्य बोला और उस वाक्य में भी राजनीती घोल दी उस वाक्य में भी उन्होंने उन प्रधेशों का नाम ले लिया जिसमें विपक्ष की सरकार है तो मैं आप से पूछना चाहती हूँ कि ये जनाक्रोश लिखा है ये जनाक्रोश किस बात का ये जनाक्रोश आपके ही मुद्दों पर है की नहीं है और यहां खड़े होकर मैं भी इस तीस मिनट के भाषण में दस मिनट प्रधान मंत्री जी की आलोचना कर सकती हूँ दस मिनट के लिए मैं ये कह सकती हूँ कि कितनी घोशनाएं नकली घोशनाएं की कितने घोटाले किये कितने नाटक करते हैं शिवराज जी और मैं दस मिनट के लिए सिंद्या जी के बारे में भी बोल सकती हूँ कि किस तरह से अचानक उनकी विचार धारा ही पलट गई लेकिन आज मैं यहां आपका ध्यान भटकाने के लिए नहीं आई हूँ मैं आपके मुद्दों पर बात करने आई हूँ और आज जो सबसे बड़ा मुद्दा है आपका मैं जानती हूँ क्या है महंगाई का मुद्दा है सबसे बड़ा मुद्दा आज महंगाई है और मैं सिर्श सब्जी, फल, आटा, गेऊ, इस सब की मैं महंगाई नहीं कह रही हूँ यह तो है ही जब टमाटर 1.500 रुपे में आप खरीद नहीं सकते तो यह तो है ही लेकिन इस महंगाई से किस तरहे आपकी कमर तोड़ी जा रही है उसकी बात कर रही हूँ मैं वो बात कर रही हूँ कि जब घर में इतनी बारिश हो रही है आज कल छट से कुछ पानी गिर रहा है आपको मरमत करवानी है वो मरमत महंगी हो गई है आपको किसी के घर जाना है कुछ ले जाना है उनके लिए वो खरीदना मुश्किल हो गया है आपके बच्चों की फीज भरना मुश्किल हो गया है इतनी बारिश में जो बच्चे स्कूल पाट साला तक जा रहे हैं उनके लिए च्छाता खरीदना मुश्किल हो गया है आपके पूरे जीवन पर एक बहुत बड़ा बोज बन गई है ये महंगाई तो ये सिर्फ तमाटर के भाव की बात नहीं है ये बात आपके जीवन की है कि किस तरह आप गुजारा कर पा रहे हैं मैं समझ नहीं पा रही हूँ मेरी बेहने यहां बैठी हैं सबसे बड़ा बोज इन पर है समाज का बोज महंगाई का बोज मेरी बेहने उठाती हैं सबसे जादा आज रसोई के लिए समान खरीदना है तेल खरीदनी है वो भी नहीं मिलती गैस का सिलिंडर मिलता तो था उसमें गैस भरना ही मुश्किल हो गया है आज आपको खरीदने जाना है तो हजार रुपे से कम नहीं मिल रहा हूँ बच्चों की परवरिश कैसे होगी सुबह उठके आप अगले दिन का सामना कैसे करते हैं कोई बिमार पर जाता है तो घबरायाट उनकी भी होती है और इस बात की भी होती है कि मैं दवाई कहां से खरीद के लाऊ गर पे बिमार पड़ा है लेकिन दुकान जाकर मैं इतनी महंगाई है कि दवाई ही नहीं मिलेगी मैं क्या करूँ आज ये हैं आपकी परिश्टितियां तो इस बीच मुझे उचित नहीं लगता कि यहां आकर मैं फिजूल की बाते करूँ मैं दूसरों की बार बार अलोचना करती रहूं मुझे ये उचित लगता है कि हर चुनाओं में हर प्रदेश में हर गाओं में हर मुहले में जब कोई नेता जाता है तो उसे जनता के मुद्दों पर बात करना पड़ेगा उसको बताना पड़ेगा कि यह महेंगाई क्यूं है कि महेंगाई के साथ साथ इतनी बेरोजगारी क्यूं है कि एक ऐसी सरकार क्यूं है आज हमारे देश में जिसने पूरी की पूरी देश की संपती एक या दो बड़े बड़े बिजनस वालों को बेच दी जहां से आपको रोजगार मिलता था उन कमपनियों को जब इन्होंने अपने मित्रों को सोपा तो उनको मालूम होगा कि आप बेरोजगार होंगे आपको रोजगार कहां से मिलता था PSU से मिलता था कम बड़ी बड़ी जो सरकारी कमपनी थी उनसे मिलता था आपको रोजगार खेती की कमाई से मिलता था आपको रोजगार सेना से मिलता था आपको रोजगार छोटे छोटे व्यापार से मिलता था आज परिस्तितिया क्या है जो बड़ी बड़ी कमपनिया है वो तो सारी सौंप दी इन्होंने अपने दोस्तों को सेना की भरती का क्या किया अगनी वीर का आप जानते हैं आपका ये जो ग्षेत्र है ग्वालियर का ग्षेत्र रानी लक्ष्मी बाई जी का ख्षेत्र है यहां से तमाम वीर जवान जाकर हमारे सरहत पे खड़े होते हैं आप जानते हैं सबसे अच्छी तरह कि जब से अगनी वीर की स्कीम आई और चार साल की सेना में भरती कराई गई तब से क्या स्तिती है मैं कुछ हर्याना के नौजवानों से मिली उन्होंने मुझे बताया कि ट्रेनिंग से ही लोग वापिस जा रहे हैं घर तो कहते हैं कि हम इतनी ट्रेनिंग इतनी कड़ी ट्रेनिंग कर किसलिए रहे हैं हम इतनी कई ट्रेनें इसलिए कर रहे हैं कि चार साल बाद हम बेरोजगार होके वापिस आ जाएं और जब घर आएंगे तो सरकार ने ये परिस्थितियां बना दी हैं कि घर पे भी किसानी से जाए जितनी भी मेहनत कर लो इतनी महंगा ही है इतनी मुश्किले है कि किसानी से भी नहीं कमा पाएंगे तो घर आकर क्या करेंगे वहां भरती के लिए तमाम नौजवान पढ़ाई करते हैं माँ बाप मेहनत की कमाई से उनके लिए पैसे कठे करते हैं कोई दस हजार के ट्यूशन कोई बीस हजार के ट्यूशन करता है और फिर देखिए पटवारी के इंतिहान में किस तरह से घोटाला हो गया तो इन चीजों का समाधान क्या है आज शर्म की बात है कि सिर्फ मात्र सरकारी जो नौक्रिया है मात्र 21 दी गई है पिछले तीन सालों में 2018 में जब हमारी सरकार बनी थी तब इन्होंने सरकार गिराई उससे पहले इनकी सरकार दस सालों से चल रही थी उससे जादा आज 18 सालों से इनकी सरकार है और ये परिस्थितिया है तो चुनाओ के पहले ये कहने का क्या फाइदा है कि हम फला स्कीम बनाएंगे हम महिलाओं को कुछ देंगे हम नौजवानों को रोजगार देंगे क्या फाइदा है 18 साल से तो आप सरकार में रहे हैं तब तो आपने कुछ दिया नहीं तो ये परिस्थितिया हैं ये सच्चाई है आपके मुद्दे क्या है महंगाई है बेरोजगारी है जिस तरह से एगोटाले पर गोटाला होता जा रहा है जिसकी बड़ी लंबी लिस्ट है यहां मेरे पास निकालते हूं क्योंकि इतनी लंबी है कि इतने सारे याद भी नहीं रह पाते खिर निकाल के बाद मैं बताँगी दिखनी रही तो इन्होंने इतने सारे घोटाले किये कुछ नहीं छोड़ा सडके नहीं छोड़ी कुछ नहीं छोड़ा भगवान की मूर्तिया नहीं छोड़ी महाकाल में देखिए एक बात है देखिए दो बाते इनसान इनसान की जो नीव होती है न उसी तरह की नियत होती है और उसी तरह से जो सरकार होती है उसकी जो नीव होती है उसी तरह की नियत होती है ये जो सरकार इन्होंने हमारी सरकार गिरा के बनाई इसकी नीव ही गलत थी पैसों से खरीदी सरकार है तो इसकी नियत इसका नतीज़ा क्या है कि इसकी नियत ही खराब है शुरू से सिर्फ लूट सिर्फ गोटाले में ध्यान रहा है उपर से 18 साल से सरकार चली आ रही है अब आप बताईए 18 सालों के लिए जिसके पास सत्ता होती है उसको क्या होता है 18 सालों से सत्ता में रहने से अहंकार होता ही होता है और इसकदर होता है कि जो आसपास के अधिकारी होते हैं जो साथी होती हैं वो भी सच्चा ही नहीं बताते तो अठारा सालों में नेताओं की ये आदत अक्सर हो जाती है कि वो सोचने लगते हैं कि सत्ता तो हमेशा ही उनके साथ रहेगी और जब हमेशा सत्ता साथ रहेगी तो काम करने की क्या जरूरत है भाईया कोई पूछने वाला तो है नहीं जब समय आएगा ध्यान भटका देंगे जब समय आएगा दूसरी बाते कर लेंगे जिससे जनता के जजबात जुड़े हुए है फिर से जनता भूल जाएगी कि महंगाई है जनता भूल जाएगी कि बेरोजगारी से मर रही है जनता भूल जाएगी कि किसान खेती नहीं कर पा रहा कुछ खरीद नहीं पा रहा पेट्रोल डीजल के दाम इतने बढ़ गए और फिर से हमें वोट मिल जाएगा 18 क्या 5 साल और हम सत्ता में रहेंगे हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है और आज मध्य प्रदेश में यही परिस्थितिया है सत्ता की वज़े से हंकार है सत्ता की वज़े से आलस है और सुन लीजिए सत्ता का स्वभाव है कि वो इनसान की भी अससलियत उभार देती है ये सत्ता का स्वभाव है आप सत्ता को एक नेक इनसान के हाथ में दो वो भलाई करेगा आपकी सेवा करेगा आप सत्ता को गलत इनसान के हाथों में दे दो तो इसी तरह की लूट मचेगी जो आपके प्रदेश में आज मच रही है महिंगाई बेरोजगारी से समाज में तनाव बढ़ता है जब समाज में तनाव बढ़ता है तो अत्याचार बढ़ते हैं और अत्याचार हमेशा उन्ही पर होते हैं जो जादा कमजोर हैं आप सबने देखा कि आदिवासियों के साथ किस तरह की हरकते की जा रही हैं आपने देखा कि इनके शासनकाल में दलितों के साथ कित्ते अत्याचार हो रहे हैं महिलाओं की तो हम बात ही ना करें हर रोज बलातकार होता है एक तरफ आपके आपगारों में बड़े बड़े है इनकी सरकार के और दूसरी तरफ ये खबरे कि किसी भाजबपा के नेता के बेटे ने किसी के बलतकार किया है उसका अरोपी है या फिर किसी महिलाया की छेर चाड़ की है तो ये परिस्थितियां है अब आपको समझाना जरूरी भी है लेकिन मैं जानती हूँ कि सबसे ज़्यादा विवेक जनता में होता है सबसे ज़्यादा और मेरी समझ ये है कि जनता कभी खलत निर्ने नहीं लेती जो भी निर्ने है उसका आदर लोगतंत्र को करना पड़ता है तो अब समय आ गया है कि आप अपने लिए अपने भविश्य के लिए एक बहुत बड़ा निर्ने करने वाले हैं ये निर्ने क्या है कि अगले पाथ सालों में क्या आप यही चाहते हैं जो आपने पिछले पाथ सालों में देखा और इस विश्य में मैं आपसे पूछना चाहती हूँ मेरे नौजवान भाई बहन बताइए आप मेंसे कित्तों को रोजगार मिला है मेरे किसान भाई यहां है आपकी जिन्दगी बहतर हुई है कि नहीं नहीं हुई पाथ सालों में आपकी तरक्की हुई है कि नहीं यहां व्यापारी होंगे छोटे दुकानदार वाले भी होंगे रहडी पट्री वाले भी होंगे क्या आपके जीवन बे तरक्की आई है की नहीं आप कितनी मेनद से कमाते हैं कुछ नहीं बचता आपके पास और जो आप पर सत्ता है जो जिनके पास सत्ता है जो आप पर राज कर रहे हैं आलस के बावजूद गोटाले पे गोटाले कर-कर कर-कर कमा रहे हैं बड़े-बड़े आलीशान महल हैं उनके बड़े-बड़े बिजनिस वालों के साथ गोंते फिरते हैं लेकिन आपके पॉकेट में आपके जेब में एक पाई नहीं बेचती आज ये अभाव है तो इसलिए है क्योंकि आप जागरुक नहीं बनें मैं आप ही को दोशी ठहराऊंगी कि आपकी जागरुकता में कमी है आप नेताओं से सही सवाल कर नहीं रहे हैं आप नेताओं से पुछिए कि इतने घोटाले क्यों हो रहे हैं कि आपने 22,000 घोशनाएं की उसमें से क्या आपने 2000 भी पूरी की आप क्यों नहीं पूछ रहे हैं कि ये दो 20, 25 घोटाले इनकी जो लिस्ट है ये हर रोज बढ़ती ऐसी चली जा रही है आप ये नहीं पूछती कि आपके लिए इतनी महंगाई और इस देश के जो बड़े बड़े उद्योग पती है जिनको इन सरकारों ने आपकी संपत्ती दे दी है उनकी कितनी कमाई है मैं बताती हूँ 16,000 करोड रुपे एक उद्योग पती एक दिन में कमा रहा है जिसको इस देश की संपत्ती दे चुके है 16,000 करोड रुपे एक दिन में और इस देश का किसान एक दिन में 27 रुपे नहीं कमा पा रहा तो आज मैं आपसे पूछना चाहती हूँ बदलाव चाहते हो की नहीं चाहते हो आप एक इमानदार सरकार चाहते हो की नहीं चाहते हो आप इस सरकार को हटा कर एक ऐसी सरकार बनाना चाहते हो जो आपके लिए दिन रात एक करके काम करे की नहीं आज 1600 युवा बेरोज़गार है प्रदेश में 1600 युवा आज महत्या कर रहे हैं बेरोज़गारी के वज़े से युवा जो होता है वो आशा रखता है महत्व कांशाह होती है उसकी माबाप के लिए कुछ करेगा कमाएगा घर में जो बच्चे हैं उसकी परवरिश करेगा आज वो सारे सपने तोड़ दिये हैं क्या आप ऐसी सरकार चाहते हैं जो रोजगार दिलवाए जो आपको मजबूत बनाए जो बध्यप्रदेश के नौजवानों को अपने पैरों पे खड़ा करे की नहीं मैंने उत्तर प्रदेश में एक नौजवान से पूछा कि बेटा ये जो राशन की बोरी तुम्हें दी जाती है तुम्हें ये चाहिए कि तुम्हें नौकरी चाहिए मैं सबसे पूछती थी एक ऐसा नौजवान नहीं था जिसने का मुझे राशन की बोरी दो एक नहीं था जितने भी नौजवान थे चाहे जितने गरीब हो चाहे छोटे छोटे से घर में रहते हो वो सब कहते थे हमें रोजगार चाहिए हमें नौकरी चाहिए हम अपने पैरों पे खड़े होकर अपने परिवार के लिए खुद कमाना चाहते है और इस सरकार ने आपको निर्भर बनाने का काम किया है आपको राशन पर निर्भर करेंगे या आपको अपनी फालतू की स्कीमों पर निर्भर करेंगे जिसमें आपको कुछ मिलता भी नहीं है लेकिन आपको रोजगार नहीं दिल्वाएंगे आपको अपने पैरों पर खड़े होने का काम नहीं करने देगे इसलिए कॉंग्रेस जो है वो आपके लिए कुछ वादे कुछ गैरंटी लाई है जब मैं कहती हूँ कि कॉंग्रेस गैरंटी देगी तो मैं इस अधार पर कहती हूँ कि हमारी जहां जहां सरकारे हैं वहाँ वहाँ हमने जो गैरंटी दी वो निभाई जा रही है चाहे आप मध्यप्रदेश में चाहे आप करनातका में चाहे आप हिमाचल प्रदेश में चाहे आप राजस्थान में देखे तो जो वादे किये थे वो निभाये जा रहे हैं राजस्थान में, 36 गड़ में, हिमाचल प्रदेश में पुरानी पेंशन की स्कीम लागू है जब आप सरकारी नौकरी लेने जाते हैं तो उसमें सबसे बड़ी चीज क्या होती है जीवन के लिए सुरक्षा मतलब कि नौकरी 20-25 साल नौकरी करने के बाद आपको पेंशन मिलेगा आपको एक सहारा मिलेगा वो सहारा आज नहीं मिलता सरकारी कर्मचारियों को सरकार कहती है पैसे नहीं है इसके लिए तमाँ सरकारी कर्मचारी परेशान है इनके पास बड़े बड़े उद्योगपतियों के लोन माफ करने के पैसे हैं आपके पेंशन देने के पैसे नहीं है इसलिए जहां जहां कांगरेश की सरकार है वहाँ वहाँ पुरानी पैंशन आज लागू है क्योंकि हम आपका आदर करते हैं हम समझते हैं कि जो सरकारी कर्मचारी है जो दिन राद सालों के लिए सेवा करता है उसके लिए बढ़ापे में भी सहारा होना चाहिए और यहां पे भी एक खोशना यह है गारंटी कि पुरानी पैंशन यहां भी लागू होगी मेरी बेनों के खातों में हर महीने सीधे पंद्रा सो रुपे डाले जाएंगे जो गैस का सिलिंडर आज आपको हजार रुपे से कम में नहीं मिल रहा है आपको पाट सो रुपे में दिलवाय जाएगा सो यूनिट बिजली आपको माफ होगी, मुफ्त में मिलेगी और दो सो यूनिट पर बिजली बिल आदी की जाएगी जो किसानों के कर्ज माफ करने का काम हमने 2018 में शुरू किया था वो नई सरकार अगर कॉंग्रेस की बनेगी तो उसे पूरा करेगी आज आज 36 गर में कॉंग्रेस की सरकार है 2600 रुपे धान मिल रहा है 2600 रुपे आपको मिलते हैं धान के लिए जहां पर हिमाचल में हमारी सरकार है वहाँ जो वादे किये उनको पूरा करने का काम शुरू है करनाटका में कहा था कि महिलाओं को बस में यात्रा मुफ्त में मिलेगी आज महिलाए मुफ्त में यात्रा कर रही है तो इस बार मध्य प्रदेश में मुझे लगता है कि प्रचंड बदलाव की लहर है और मैं आपसे आगरे करती हूँ कि प्रचंड बहुमत से आप इस बार कॉंग्रेस को जिताईए एक ऐसी मजबूत सरकार बनाईए जो ना खरीदी जा सके ना गिराई जा सके जो पाँच सालों के लिए दिन रात आपके लिए काम करे और आपके ही भविश्य को मजबूत बनाएं एक ऐसी राजनीती लाइए अपने प्रदेश में जो आपके भविश्य को मजबूत बनाने के लिए आपकी समस्याओं को सुलजाने का काम करे आपकी जितनी भी छोटी-छोटी समस्याएं हैं और जितनी बड़ी समस्याओं से आप जूज रहे हैं उनको सुलजाने का काम पहले दिन से शुरू होना चाहिए और कमलनात जी से मैं अपनी तरफ से एक मैं एक छोटी सी मांग अपनी तरफ से भी करना चाहती हूं में उन्होंने कहा कि उनका पेंशन सिर्फ मात्र छेसो रुपए है तो मैं आप से आग्रे करती हूं कि आपकी जब सरकार बनेगी तो उनका पेंशन भी ज़रूर बढ़ाईएगा देखिए ये ग्वालियर चंबल की धरती है जैसे मैंने कहा जहासी की रानी की धरती है बड़े बड़े यहां से महाँ पुरुष हुए अपने खेत्र के लिए अपने देश के लिए अपनी जनता के लिए जी जाने की कौालियर चंबल बारे अपकी जी मामा जी की भ्रश सरकार बदल बे बारे है बोलो बदल बेबारे है ना ठीक बोल रही हूँ और बोलो आपकी भाशा में एक बार हमाई संगे जोर से बोलो भाजप्पा जाए बेबारी है कॉंग्रेस आए बेबारी है भाजप्पा जाए बेबारी है Congress IAE में भारी है और आप सब को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि इतने समय से आपने मेरा इंतजार किया मेरी बातों को अपने ध्यान से सुना मैं आशा रखती हूँ कि आप इन बातों को भूलेंगे नहीं और चाहे जिस भी पार्टी का नेता आपके सामने आए मंच पे खड़ा हो आप उससे ये जरूर पूछिए कि आपके मुद्दों पे बात करें और आपके लिए वो क्या करेंगे आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद